स्क्रीन पर चल रही तस्वीर में जो शक्स आपको दिखाई दे रहा, वो अपने आपको पुलिस इंस्पेक्टर बताता है। आप कहेंगे कैसी बात कर रहे हो, जब इसके बदन पर पुलिस की वर्दी है और कंधे परतीन सितारे, तो ये जनाब अपने आपको पुलिस इंस्पेक्टर ही बताएगा, लेकिन माफ करिएगा, यहाँ आप थोड़ा धोखा खा गए। ये जनाब न तो इंस्पेक्टर है औ और ना ही इसका पुलिस महकमे से कुछ लेना देना है, अच्छा बताओ, जब आप इस शक्स को देखते हो, तो आपको क्या लगता है, इन जनाब की रोजी रोटी क्या होगी, आप में से बहुत लोगों ने पता लगा लिया होगा, और काफी अभी भी संशय में पड़े हो नाम है लक्ष्मी नरायन, ये जनाब पिछले एक महिने से पुलिस की वर्दी पहन कर लोगों को पेवकूब बना रहे, लेकिन एक दिन इसके जाल में एक यूवप फज गया, इसने मनोज नाम के शक्स को विश्वास दिलाया कि ये उसकी दिल्ली पुलिस मुख्याले में क कैंटीन का टेंडर दिला देगा, जिसके बहाने लक्ष्मी नरायन ने मनोज से लाखो रुपे वसूल लिये, लक्ष्मी नरायन ने अपने सीने पर आरके शर्मा नाम की प्लेट लगा रखी और अपने आपको सागरपुर थाने का इंस्पेक्टर बताता था, इसने मनोज स पुलिस में दर्च करा दी, इसके बाद पुलिस ने इस केस में जाच की और लक्ष्मी नरायन को गिरफतार कर लिया, जिसके बाद पता चला कि ये शक्स पेशे से एक हलवाई है और ये फरजी इंस्पेक्टर बन कर लोगों से ठगी करता था, ब्यूरो रिपोर्ट क्राइ कर दो कि आयू है तो झाल झाल